नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे दोस्तों गणित pedagogy के 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये भाग तीन है। मैं पहला और दूसरा भाग पहले ही बना चुका हूं। पहले भाग में 30 प्रश्न लिए हैं, दूसरे भाग में भी 30 प्रश्न लिए हैं और आज का जो वीडियो है दोस्तों इसमें मैंने 20 प्रश्न का संग्रह किया है। टोटल 80 प्रश्न हो जाएंगे दोस्तों, मोस्ट टाइम भी प्रश्न है, तो अंत तक बने रहिए और उन वीडियो को भी आपने नहीं देखा है तो उनको भी देख लीजिएगा, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों ये वीडियो मैंने UPTET के लिए खास बनाया है क्योंकि एग्ज़ाम नज़दीक है, 18 नवंबर नज़दीक आने वाली है और आपने अभी तक जो गणित pedagogy की तैयारी की है दोस्तों, इन वीडियो से आपको पता चल जाएगा कि आपकी किस तरह की पढ़ाई रही। दोस्तों अंत में ज़रूर बताइएगा कि जो 20 प्रश्न है इसमें आपको कितने नंबर आए और अंत में मुझे यह भी बताइएगा कि जो आज का वीडियो है दोस्तों वो आपको कैसा लगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। आज का पहला प्रश्न है,
गणित के अध्ययन से एक बच्चे में किस गुण का विकास होता है? आत्मविश्वास, तार्किक सोच, विश्लेषणिक सोच या फिर इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर है दोस्तों, गणित के अध्ययन से एक बच्चे में आत्मविश्वास, तार्किक सोच और विश्लेषणिक सोच तीनों का ही विकास होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों इनमें से सभी। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसमें गणित विषय का प्रयोग स्पष्ट रूप से नहीं हो रहा? लाभ हानि, साइकिल चलाना, सब्जियां खरीदना और उधार लेना। दोस्तों जो साइकिल चलाना है इसमें गणित विषय का प्रयोग स्पष्ट रूप से नहीं हो रहा है। लाभ हानि, सब्जी खरीदना और उधार लेना, इन तीनों में ही गणित विषय का प्रयोग स्पष्ट रूप से हो रहा है। अगला प्रश्न है, साधारणतया एक फिल्म स्ट्रिप में कितने फ्रेम होते हैं? 20 से 30, 10 से 20, 30 से 50 या फिर 20 से 40। तो इसका सही आंसर है साधारणतया एक फिल्म स्ट्रिप में 20 से 30 फ्रेम होते हैं। अगला प्रश्न है, गणित सभ्यता और संस्कृति का दर्पण है, यह कथन किसने कहा? बेकन ने, हागबेग ने, लॉक ने या फिर डटन ने। तो इसका सही आंसर है गणित सभ्यता और संस्कृति का दर्पण है, यह कथन होंगबेंग ने कहा। अगला प्रश्न है, उपलब्धि परीक्षण व नैदानिक परीक्षण में अंतर है, दोनों में क्या अंतर है? प्रकृति का, उद्देश्यों का, कठिनाई स्तर का या फिर कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है दोस्तों उपलब्धि परीक्षण व नैदानिक परीक्षण में उद्देश्यों का अंतर है। अगला प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर गणित का क्या महत्व है? सांस्कृतिक, सामाजिक, मानसिक या फिर धार्मिक। तो इसका सही आंसर है जो प्राथमिक स्तर पर गणित का महत्व है दोस्तों वो मानसिक है। अगला प्रश्न है, त्रिभुज की रचना हेतु आवश्यक उपकरण या सामग्री क्या होनी चाहिए? कंपास होना चाहिए, पैमाना, पेंसिल या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर है त्रिभुज की रचना हेतु आवश्यक कंपास, पैमाना और पेंसिल, ये तीनों ही उपकरण होना चाहिए त्रिभुज की रचना हेतु। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों उपरोक्त सभी होगा। अगला प्रश्न है, वस्तुनिष्ठ परीक्षण की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता है विश्वसनीयता, वैधता, वस्तुनिष्ठता या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है वस्तुनिष्ठ परीक्षण की जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता है दोस्तों वो वैधता है। अगला प्रश्न है, मूल्यांकन का निकटतम संबंध होता है विषय वस्तु से, मूल्यांकन प्राविधियों से, उद्देश्यों से या फिर सीखने की क्रियाओं से। तो इसका सही आंसर है दोस्तों जो मूल्यांकन का निकटतम संबंध होता है वो उद्देश्यों से होता है। अगला प्रश्न है, मनुष्य के जीवन की गतिविधियों में गणित का सर्वाधिक उपयोग होता है वह है सामाजिक, आर्थिक, ए व बी दोनों या फिर सांस्कृतिक। तो इसका सही आंसर है जब मनुष्य के जीवन की गतिविधियों में गणित का सर्वाधिक उपयोग होता है वह सामाजिक भी है और आर्थिक भी है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों ए व बी दोनों होगा। अगला प्रश्न है, कौन सा कार्य अध्यापक से संबंधित नहीं है? कौन सा कार्य है दोस्तों जो अध्यापक से संबंधित नहीं है? बजट बनाना, योजना, मार्गदर्शन या फिर शिक्षण। तो इसका सही आंसर है जो बजट बनाना है ये अध्यापक से संबंधित नहीं है। योजना, मार्गदर्शन और शिक्षण ये तीनों ही अध्यापक से संबंधित कार्य है। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक प्रभावशाली शिक्षण सामग्री है अप्रक्षेपित, प्रक्षेपित, प्रत्यक्ष अनुभव या फिर कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है दोस्तों जो सर्वाधिक प्रभावशाली शिक्षण सामग्री है वो प्रत्यक्ष अनुभव है। अगला प्रश्न है, छात्र गणितीय गणना में गति प्राप्त कर सकते हैं चर्चा या वाद विवाद द्वारा, मौखिक कार्य द्वारा, अभ्यास द्वारा या फिर लिखित कार्य द्वारा। तो इसका सही आंसर है छात्र गणितीय गणना में गति प्राप्त कर सकते हैं अभ्यास द्वारा। किसके द्वारा? अभ्यास के द्वारा छात्र गणितीय गणना में गति प्राप्त कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, गणित की प्रकृति एवं संरचना में निम्न विशेषता नहीं है। कौन सी एक विशेषता है दोस्तों जो गणित की प्रकृति एवं संरचना में नहीं है? गणित की भाषा सांकेतिक है, गणित की सभी शाखाओं का मूलभूत आधार समुच्चय सिद्धांत भाषा है, गणित के निष्कर्ष निश्चित एवं तर्कसंगत है या फिर गणित की विषय वस्तु में सामंजस्यता है। चार विकल्प है दोस्तों, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है जो गणित की प्रकृति एवं संरचना में जो विशेषता नहीं है वो गणित की सभी शाखाओं का मूलभूत आधार समुच्चय सिद्धांत भाषा है। यहाँ विशेषता गणित की प्रकृति एवं संरचना की नहीं है। अगला प्रश्न है, गणित सभी विज्ञानों का द्वार एवं कुंजी है, यह शब्द किसने कहे हैं? आपके सामने चार विकल्प है दोस्तों, इसमें से बताना है यह शब्द किसने कहे हैं। तो इसका सही आंसर है गणित सभी विज्ञानों का द्वार एवं कुंजी है, यह शब्द रोजर बेकर ने कहे हैं। अगला प्रश्न है, ज्ञानात्मक पक्ष में सबसे उच्च उद्देश्य किसे माना गया है? ज्ञान को, मूल्यांकन को, विश्लेषण को या फिर संश्लेषण को? तो इसका सही आंसर है ज्ञानात्मक पक्ष में सबसे उच्च उद्देश्य मूल्यांकन को माना गया है। अगला प्रश्न है, सामान्य से विशिष्ट का सिद्धांत निम्न में से किसमें प्रयोग होता है? आगमन विधि, निगमन विधि, संश्लेषण विधि या फिर विश्लेषण विधि। इसका आंसर तो आपको सभी को पता होगा दोस्तों। तो इसका सही आंसर है सामान्य से विशिष्ट का सिद्धांत निगमन विधि में प्रयोग होता है। अगला प्रश्न है, गणित में किस विधि में हम प्रायः सूत्र तथा नियमों की सहायता लेते हैं? संश्लेषण विधि, विश्लेषण, निगमन या फिर आगमन। तो इसका सही आंसर है जो गणित में निगमन विधि में हम प्रायः सूत्र तथा नियमों की सहायता लेते हैं। अगला प्रश्न है, छोटी कक्षाओं में गणित विषय में रुचि उत्पन्न करने के लिए पढ़ाने का तरीका होना चाहिए। किस प्रकार का होना चाहिए? रटने का, आगमन का, निगमन का या फिर मनोरंजन एवं खेल संबंधी। तो इसका सही आंसर है मनोरंजन एवं खेल संबंधी छोटी कक्षाओं में गणित विषय में रुचि उत्पन्न करने के लिए पढ़ाने का तरीका होना चाहिए। अगला और लास्ट प्रश्न है, यदि एक विद्यार्थी गणित विषय में कई बार उत्तीर्ण हो जाता है तो यह जानने के लिए कि गणित की किस विशेष शाखा में वह कमजोर है, निम्न में से कौन सी विधि प्रयोग में लेंगे? उपचारात्मक तरीका, लिखित कार्य, मौखिक कार्य या फिर निदानात्मक तरीका। तो इसका सही आंसर है यदि एक विद्यार्थी गणित विषय में कई बार अनुत्तीर्ण हो जाता है तो यह जानने के लिए कि गणित की किस विशेष शाखा में वह कमज़ोर है, इसके लिए हम उपचारात्मक तरीके का प्रयोग करेंगे। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों पहला। तो आज के 20 प्रश्न दोस्तों यहीं पर समाप्त होते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, और अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को दबाइएगा जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।